हेलो दोस्तों, आपका हमारे चैनल पर स्वागत है। आज हम plum का जैम बनाने जा रहे हैं। तो वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ हमारे वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें। तो चलिए शुरू करते हैं। तो इसके लिए मैंने यहाँ 500 ग्राम alubukhara लिया है। इसको हम छोटे-छोटे टुकड़ों में कट कर लेंगे और इसका हम बीज को निकाल के साइड रख लेंगे। alubukhara बहुत ही हेल्दी फ्रूट है, तो जब भी इसे लें तो इसे खा के ज़रूर देखें। ये बहुत ही खट्टा भी आता है, तो लेते वक्त आप एक बार टेस्ट कर लें। तो इसे हम छोटे-छोटे टुकड़ों में कट कर लेंगे। तो इसे बनाने के लिए हमें इसको छोटे-छोटे टुकड़ों में कट करना होगा। और ये ब्रेड के साथ भी खा सकते हैं और चपाती के साथ भी खा सकते हैं। तो आप इसे दोनों तरीके से इसे खा सकते हैं। ये बहुत ही जूसी फ्रूट है, तो बच्चों को भी बहुत ही पसंद आएंगे इसके जैम। तो इस तरीके से मैंने यहाँ छोटे-छोटे टुकड़ों में इसे कट किया है। तो यहाँ मैंने पूरे को कट कर लिया है। तो अब इसे बनाते हैं। तो यहाँ मैंने फ्लेम ऑन कर लिया है, फ्राई पैन को गरम कर लिया है अच्छे से और इसमें सारा alubukhara को डाल देंगे। और इसे चला देंगे और इसके फ्लेम को लो मीडियम पे कर देंगे और इसे ढक के 15 से 20 मिनट तक हम इसे पकाएंगे ताकि ये गल जाए। ये जैसे जैसे गलेगा इसका कलर चेंज होता जाएगा। तो इसमें एक पिंच मैंने यहाँ नमक डाला है। ये देखिए इसका कलर चेंज हो रहा है।
तो यहाँ मैंने इसमें चीनी के जगह हनी डाला है। आप चाहें तो यहाँ चीनी का भी यूज़ कर सकते हैं। तो हनी मैंने यहाँ पाँच से छः टेबल स्पून हनी लिया है। इसको मिक्स कर देंगे अच्छे से। ये देखिए, हनी डालने के बाद ये कलर और भी निखर रहा है इसका। ये बहुत ही टेस्टी बनता है। आप हनी के जगह चीनी का यूज़ कर सकते हैं, ये बिल्कुल ऑप्शनल है। तो ये देखिए, बनने के बाद ये कलर बिल्कुल ब्लैक कलर जैसा हो जाएगा। तो इसे हम फ्लेम को मैंने यहाँ बंद कर दिया है। अब इसे ठंडा करके ग्लास के जार वाले बॉटल में मैं इसे भर के रखूँगी। जब पूरी अच्छा से ठंडा हो जाए तब इसे बोतल में भरें। तो ये देखिए हमारा Plum JAM तैयार हो गया है। तो आशा करती हूँ कि आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई होगी। तो प्लीज़ हमारे वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।